जयपुर के रविंद्र मंच की हीरक जयंती के उपलक्ष्य में यहाँ पर देश भर से बड़े बड़े कलाकार यहाँ उपस्थित हैं। इसी क्रम में आज आपकी मुलाकात हम कराने जा रहे हैं मौलाना जमील,
जैसी ज़मीन।
जिन्होंने दुनिया की सबसे बड़ी कुरान बनाई है। आइए सीधी इनसे मुलाकात कराते हैं। साहब, सबसे पहले तो मैं अपने कैमरा सहयोगी से अनुरोध करूंगा कि आप जरा ये एक बार कुरान दिखा दें तो अंदाजा लग जाए। मौलाना साहब, आप आगे बढ़ के एक बार अगर एक आध पन्ना ऊपर कर देंगे तो अंदाजा लग जाएगा कि कितनी बड़ी कुरान है ये, कितनी विशाल। इसकी लंबाई कितनी है साहब?
दस फुट पाँच इंच लंबा है, सात फुट छः इंच चौड़ा है।
हाँ। दस फुट पांच इंच ये लंबा है और सात फुट छह इंच चौड़ा है। ये किस कागज में बना हुआ है मौलाना साहब?
हैंडमेड कागज़ है, सांगानेर में स्पेशल तैयार करवाया हुआ।
अच्छा ठीक है, तो इसके 400 साल,
चार सौ साल इसकी उम्र है, लेकिन और जब शोकेस में रहेगा तो हज़ारों साल रहेगा।
हजारों साल रहेगा।
ये वहाँ शोकेस में है Tonk में।
या कब तैयार की गई है?
बाईस जनवरी 2014 से कुछ पहले तैयार हुई थी। उसके बाद A P R I Tonk में इसकी नुमाइश की गई थी पहली बार, जब से वहीं पर रखा हुआ था ये चार दिन के लिए यहाँ पर आया है।
ठीक है।
मैंने इसका सुपरविज़न किया है, मेरे छोटे भाई ने अपने हाथ से लिखा है, ये हाथ से लिखते हुए आपको नजर आ रहा है।
हम्म हम्म हाँ हाँ
हाफिज़ कारी ग़ुलाम अहमद इनका नाम है। ये मेरे बेटे हैं फ़ायक़ अहमद, रागिब अहमद, कागज़ काट रहे हैं, यहाँ पर जोड़ रहे हैं, ये लाइनें कर रहे हैं, कागज़ दुरुस्त कर रहे हैं, फूल बूटों को ट्रेस कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
ये बेटियां हैं गज़ाला परवीन, फ़ायज़ा परवीन, फूल बूटों में रंग रंग भर रही हैं, रंग भर रही हैं।
और ये इसके ऊपर, ये इसके ऊपर रंग, अच्छा रंग भर रही हाँ।
ये सब मिलके मेरी फैमिली के लोग काम कर रहे हैं।
हाँ
मैंने प्रूफ रीडिंग की है, सुपरविज़न किया है।
हाँ
इसमें बत्तीस औराक हैं, चौंसठ पेज हैं और सब काम हाथ का है, कोई चीज़ कंप्यूटर की नहीं है।
हम्म। मौलाना साहब, ऐसा क्यों हुआ कि आपके मन में एक ख्याल आया कि विश्व की सबसे बड़ी कुरान होनी चाहिए?
चौदह सौ बरस में से लेकर आज तक ये सुनते आ रहे थे, छोटे साइज़ में चांदी पर, सोने पर, तांबे पर, पीतल पर, चमड़े पर, कपड़े पर, मुख्तलिफ धातुओं पर लोगों ने लिखे हैं अलग अलग साइज़ में।
हम्म
अफ़गानिस्तान में सात फीट का तैयार हुआ था। ये जब हमने सुना तो मन में ये बात पैदा हुई, मेरे ध्यान में भी और सावा चित्तौड़ के हाजी मोहम्मद शेर खान साहब के भी, कि हम भी कोई काम ऐसा करें कि अपने हिंदुस्तान का नाम दुनिया में रोशन हो। चुनांचे हमने ऐसा काम किया जो जो अभी तक अरब के पास, ईरान के पास, जापान के पास, अमेरिका के पास, दुनिया के किसी मुल्क के पास इतने बड़े साइज़ में मौजूद नहीं है। इसके अंदर जो लिपि का इस्तेमाल किया गया है वो ख़त नस्ख है, तीन एम एम के कलम से है। हर पेज में इकतालीस लाइनें हैं, हर लाइन अलिफ से शुरू की गई है। ये मालिक की मेहरबानी है, उसने हमसे काम लिया है।
ये जो रंग, ये ये जो रंग है साहब, ये रंग कौन सा है?
कुछ कुछ तो हाथ से बनाए हुए हैं और कुछ बाज़ार से लिए हुए हैं।
हम्म हम्म
हमारा काम मेन तो किताबत करना है। हमारे साथ जो हमारे साथी हैं, घर के मेंबर हैं, किसी का काम रंग का रहा है, किसी का काम लाइन करने का रहा है, किसी का जोड़ने का रहा है, किसी का लिखने का रहा है। मेरा काम सुपरविज़न का रहा है।
सुपरविजन कर रहा है।
जी
तो जब आपने बताया कि दुनिया में कहीं भी इतनी बड़ी कुरान नहीं है, तो दूसरे मुल्कों ने आपसे कोशिश नहीं की कि हमें दे दो?
जी की ना, कहा कि दस गुना, बीस गुना, पच्चीस गुना जो भी लगा है, आप बताओ मत क्या लगा, आप तो बोल दो, हम वही दे देंगे आपको।
फिर आपने आपने क्यों नहीं दी?
लेकिन हिंदुस्तान की मोहब्बत में नहीं दी कि हमारे मुल्क का नाम रोशन होगा, राष्ट्रीय धरोहर है।
हम्म।
और हमारे शेर खां साहब जो वहाँ पर उनका फ़ोटो लगा हुआ है, हाजी मोहम्मद शेर खां साहब, उनकी नीयत भी यही थी।
हम्म।
हमारे जो विचार यही थे तो हम करोड़ों अरबों खरबों रुपए कोई दे, जब भी हम इसको नहीं दें, हम तो यही पसंद करेंगे हमारे मुल्क का नाम रोशन।
नहीं देंगे। अच्छा मेरा मेरे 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 मन में साहब एक सवाल आ रहा है, ये कुरान जो इसकी जो लंबाई आपने कितनी बताई, दस फुट पांच इंच, तो ये ये छह छह फीट के दरवाजों में से अंदर कैसे आई?
दस फुट पाँच इंच लंबा। जी, ये दरवाज़ा तो छोटा है, ये दरवाज़ा कुछ लंबा है, इसको तिरछा करके निकाला गया है।
हाँ, अच्छा, तिरछा करके लेके आए।
वहाँ तक गाड़ी आ गई थी, उसके बाद यहाँ लाए।
हम्म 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 हम्म,
फारसी मुतरजिम मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, अरबी फ़ारसी शोध संस्थान Rajasthan Tonk में मैं काम करता हूँ।
काम करते हैं।
और ये पूरा इदारे में एक तरफ रामायण भी है, महाभारत भी है, भगवत गीता भी है, संस्कृत से।
तो आपके मन में आप आपके मन में ऐसा कोई विचार भी आया कि कुरान तो आपने विश्व में नाम रोशन कर दिया भारत का, क्या भारत के कोई और भी ग्रंथ आप शामिल करने जा रहे हो इस?
जी जी, संस्कृत से फारसी में अनुवाद की हुई A P R I Tonk में कई ग्रंथ हैं और वहाँ पचास से ज़्यादा सब्जेक्ट पर किताबें हैं। India के बाहर के लोग भी पचास से ज़्यादा मुल्कों से वहाँ शोध करने आ चुके हैं और आते ही रहते हैं। अब तो अभी जो चीज़ हमारे सामने आई थी कि कुरान के एतबार से लंबाई चौड़ाई के लिहाज से हिंदुस्तान का नाम दुनिया में रोशन किया जाए, वो हमने किया है। और अब अब हम दूसरे एतबार से भी सोच रहे हैं कि कुछ और काम भी ऐसे किए जाएं जैसे हदीस के बारे में है और दूसरे सब्जेक्ट के बारे में है।
क्या क्या?
एक सरकार दो आलम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक दामाद हुए हैं हिलियतुन नबी, वो उन्होंने एक किताब लिखी थी जिसमें उन्होंने औसाफ बयान किए थे, उसको भी हम बड़े साइज़ में लिखना चाहते हैं।
मौलाना साहब, आपने कुरान के ऊपर इतना बड़ा काम किया है, लेकिन आज इंसान के मन में जो मामला है ना वो बहुत कम पेशेंस का रह गया, जरा सी बात के ऊपर विवाद हो जाता है।
जी जी,
कुरान क्या सिखाती है और आप क्या सलाह दोगे?
कुरान कुरान ये सिखाती है, कुरान के सातवें पारे में, सातवें चैप्टर में ये बात अल्लाह ने लिखी है, ला तसुब्बुल लज़ीना यदऊना मिन दूनिल्लाह। ये कुरान का पैगाम है कि मालिक के सिवा जो दूसरों को लोग पुकारते हैं उनको भी बुरा मत कहो। और कुरान के छब्बीसवें पारे में है, या अय्युहन्नास इन्ना खलक़नाकुम मिन ज़करिन व उन्सा व जअलनाकुम शुऊबन व क़बाइल लितआरफू इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अतक़ाकुम इन्नल्लाह अलीमुन खबीर। मालिक के नज़दीक वो इंसान अच्छा है जो नेक हो, जिसका किरदार अच्छा हो, वही सबसे बड़ा इंसान है, जो अच्छे अखलाक वाला हो, अच्छे किरदार वाला हो। तो हमारी किताब हमें ये बात सिखाती है,
दूसरों दूसरे के दूसरे धर्मों के बारे में क्या सिखाती
किसी को बुरा मत कहो, सबकी इज्जत करो, एहतराम करो, किसी को बुरा मत करो, अगर तुम किसी का एहतराम नहीं करोगे तो उसके बदले में वो तुम्हारे धर्म को बुरा कहेंगे, विवाद होगा। इसलिए इस्लाम विवाद नहीं चाहता। वो इस्लाम तो ये कहता है कि फितना तो कत्ल से भी ज़्यादा सख्त चीज़, बुरी चीज़ है। वल फितना तो अशद मिनल कत्ल, ये कुरान के अल्फाज हैं। लिहाजा फितना, फसाद, नफ़रत ये सब ख़त्म करनी चाहिए। और हिंदुस्तान की तरक्की भी इसी बात में है कि हम सब मिलजुल कर रहें। जैसा कि हाफिज़ शिराज़ी ईरान के एक बहुत बड़े शायर हुए हैं, वो कहते हैं फ़ारसी ज़बान में, हाफिज़ा गर वसल खाही सुलह कुन बा ख़ासो आम, बा मुसलमा अल्लाह अल्लाह बा ब्रहमन राम राम।
अगर आप ये Video YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये Video देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।